आयोग की जीआईसी यानी कि गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज LECTURER के लिए मुख्य परीक्षा जो कि 13 मार्च को होनी है, इसके लिए जो ADMIT CARD है वो जारी कर दिए गए हैं। आप ADMIT CARD को uppsc.up.nic.in ये जो वेबसाइट है इस वेबसाइट से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। और आपको बता दें कि ये जो परीक्षा होनी है यह 13 मार्च को होगी, प्रयागराज और लखनऊ में दो शिफ्ट में, सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े ग्यारह बजे और दोपहर दो बजे से पाँच बजे के बीच में। तो अभ्यर्थी जो हैं वो वेबसाइट पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालकर अपना जो प्रवेश पत्र है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। याद रखिए कि जब आप परीक्षा देने जाएं तब आपके पास अपनी फ़ोटो और आईडी प्रूफ भी, यानी कि मूल रूप में ये ज़रूर होना चाहिए। आयोग ने दिसंबर के दूसरे सप्ताह में प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम जारी किया है। इसमें कुल पंद्रह हज़ार छियालीस अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा के लिए सफल हुए हैं। तो पहली बार आज के इंटर कॉलेजों में प्रवक्ता पदों पर भर्ती प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के माध्यम से हो रही है। इसके पहले ये जो भर्ती होती थी ये डायरेक्ट होती थी मात्र इंटरव्यू के माध्यम से, लेकिन इस बार प्री और MAINS के माध्यम से ये जो भर्ती है ये होने जा रही है। जीआईसी में कुल 16 विषयों में प्रवक्ता के चौदह सौ तिहत्तर पदों के लिए भर्ती में नौ सौ इक्यानवे पद पुरुष वर्ग के लिए और महिलाओं के लिए हैं कितने पद, चार सौ बयासी पद हैं। तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं जीआईसी के इस प्रवक्ता भर्ती की, तब आप अपना ADMIT CARD डाउनलोड कर लें। और आज से आपको इसी वेबसाइट पर और इसी चैनल पर प्रैक्टिस सेट भी अवेलेबल करवाए जाएंगे, तो ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। PCS प्री आप जान रहे हैं कि बहुत लंबे समय से 2019 और 2020 के साथ साथ अगर बात करें 2021 की भी, तो अभी जो FINAL ANSWER KEY है वो UPPSC ने जारी नहीं की थी। इसको लेकर मामला थोड़ा सा गंभीर हो गया था। जो स्टूडेंट हैं, अभ्यर्थी हैं, एस्पिरेंट हैं, वो कोर्ट चले गए थे। कोर्ट में फ़िलहाल अभी सुनवाई चल रही है, लेकिन इसी बीच UPPSC ने UPPCS 2019 और UPPCS 2020 प्रारंभिक परीक्षा प्रीलिम्स का जो आंसर की है उसको जारी कर दिया है। और इसके बारे में अगर बात करें तो हाई कोर्ट ने इस मसले पर आयोग से हलफनामा मांगा, तो बुधवार को आयोग ने दोनों वर्षों की जो उत्तर कुंजी है उसको जारी कर दिया। मतलब थोड़ा सा डर तो बना रहना चाहिए और ये डर बना हुआ है। तो फिलहाल फ्रेंड्स 2019 और 2020 की जो आंसर की आ गई है, 2021 की भी नहीं आई है। जैसे ही आएगी वो भी आपको पता चल जाएगा। आयोग ने इन दोनों भर्तियों का अंतिम चयन परिणाम 17 फरवरी 2021 और 12 अप्रैल 2021 को जारी किया था। उत्तर कुंजी और आंसर शीट को लेकर प्रतियोगी छात्र रश्मि मिश्रा ने हाई कोर्ट में याचिका दायर की है। फिलहाल फ्रेंड्स यहाँ पर बताएंगे आपको कि ये जो PCS 2019 और 2020 की जो आंसर की जारी हुई है, इसमें से अगर देखा जाए तो PCS 2019 जो प्री की परीक्षा हुई, इसमें दोनों पेपर जीएस वन और सी सेट का जो पेपर है, दोनों को जोड़कर तेरह प्रश्न डिलीट किए गए हैं। और पहला जो पेपर है, अगर उसको देखा जाए तो यहाँ पर 2019 में सामान्य अध्ययन के पहले पेपर से 150 प्रश्नों में आठ प्रश्न डिलीट हुए हैं। तो सी सेट के सेकंड पेपर में 100 प्रश्नों में से पाँच प्रश्न डिलीट हुए हैं। इस प्रकार से 2019 में तेरह प्रश्न डिलीट हुए हैं, डिलीट किए गए हैं और PCS 2020 में आठ प्रश्न डिलीट किए गए हैं। तो कुल मिला के तेरह प्रश्न 2019 से और आठ प्रश्न 2020 से हटाए गए हैं। अभी फ़िलहाल 2021 के बारे में देखते हैं कि क्या होता है। और आपको बता दें सिलेक्शन प्रोसेस में कि प्री की परीक्षा में दो पेपर होते हैं। पहला पेपर जो होता है वो जीएस का होता है और इसी पर मेरिट बनती है आपकी। इसमें 150 प्रश्न होते हैं 200 अंकों की परीक्षा होती है, दो घंटे का पेपर होता है। और जो सेकंड पेपर होता है वो सी सेट का होता है। इसमें 100 प्रश्न पूछे जाते हैं। आपको जो है इसमें कम से कम तैंतीस प्रतिशत मार्क ले आने कंपलसरी है, अन्यथा आपका जो पहला पेपर है ये जांचा नहीं जाता। यानी कि सेकंड पेपर ये कंपलसरी है कि आप इसमें कम से कम तैंतीस प्रतिशत अंक जो हैं उसको हासिल करें। और यहीं पर ASSISTANT PROFESSOR भर्ती के अंतर्गत आपको पता ही है कि हिंदी के लिए जो इंटरव्यू है वो पहले से डिक्लेयर हो चुके हैं। हिंदी विषय का जो इंटरव्यू है यह कब से होना है? ये 9 मार्च से होना है। बाकी के जो विषय हैं उसके लिए भी अब UPHESC ने यहाँ पर सूची जारी कर दी है। तो कुल मिला के अगर देखा जाए तो 25 मार्च से लेकर 30 अप्रैल तक ये इंटरव्यू होने वाले हैं। तो इंटरव्यू किस विषय का कब तक है ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। रसायन विज्ञान, कृषि सांख्यिकी, महिला अध्ययन, वनस्पति विज्ञान, कृषि अभियंत्रण, संस्कृत और सांख्यिकी के साथ साथ पादप रोग, बीएड, शारीरिक शिक्षा, कृषि अर्थशास्त्र, कृषि प्रसार, वाणिज्य और कृषि वनस्पति। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पूरी सूची जो है आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर भी मिल जाएगी। तो उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग ने बुधवार को ASSISTANT PROFESSOR भर्ती परीक्षा के 19 और विषयों के इंटरव्यू की तिथि घोषित कर दी है। आयोग के पोर्टल और वेबसाइट पर तिथि और विषय के मुताबिक अभ्यर्थियों के अनुक्रमांक अपलोड कर दिए गए हैं। इसके पहले हिंदी की डेट आई थी। हिंदी के जो साक्षात्कार हैं वो 9 मार्च से शुरू होने जा रहे हैं। और यहाँ पर आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आयोग के विज्ञापन संख्या आदेश और इसमें जो विज्ञापित प्रवक्ता पुरुष महिला राजकीय inter college, government inter, inter college परीक्षा ये, सॉरी शायद मैंने आपको जीडीसी बता दिया था, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, तो वो नहीं है। ये परीक्षा गवर्नमेंट इंटर कॉलेज की है, राजकीय इंटर कॉलेज। इसकी मुख्य परीक्षा तेरह तारीख को होनी है, तेरह मार्च को, तेरह मार्च को परीक्षा होनी है, रविवार को दो सत्रों में। इसके जो ADMIT CARD हैं फिलहाल वेबसाइट पर अवेलेबल करवा दिए गए हैं।
तो आप अपना ADMIT CARD डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद फिर उस पर जो इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं उसको देखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगली खबर पे। दोस्तों, KVS ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर यानी कि KVS TGT के लिए अगर आप एक सरकारी अध्यापक बनना चाहते हैं, केंद्रीय सरकारी शिक्षक, तब ये एकमात्र ऐसी भर्ती होती है जो कि आपके सपनों को पूरा कर सकती है। फिलहाल इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो जल्दी जारी होने वाला है, लेकिन इस भर्ती के लिए जो एलिजिबिलिटी होती है, उम्र सीमा होती है और तमाम अन्य जानकारियाँ मैं आपको आज के इस वीडियो में अवेलेबल करवा रहा हूँ। तो केवीएस केंद्रीय विद्यालय संगठन टीजीटी के लिए जो नई रिक्रूटमेंट पॉलिसी है, इसमें एलिजिबिलिटी, सैलरी और ठीक साथ ही साथ प्रमोशन बेनिफिट्स वगैरह के बारे में मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक गवर्नमेंट टीचर बनना चाहते हैं तब ये भर्ती आपके लिए बहुत ही शानदार है। बहुत जल्दी K V Sangathan dot N I C dot in पर इसकी विज्ञप्ति आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर इसके लिए जो स्केल है, यानी कि जो आपको सैलरी मिलती है एंट्री लेवल पर, वो 9,300 से 34,800 है। ग्रेड पे रहेगा 4800। जब आप सीनियर हो जाएंगे तब आपका ग्रेड पे बदल जाएगा, ये हो जाएगा 5400 और तब आपकी सैलरी रहेगी 15,600 से 39,100। फिर आगे चलकर आप थोड़ा और सीनियर होंगे, आपका जो ग्रेड ऑफ पे है ये 6600 हो जाएगा, 15,600 से 39,100 रुपये पर ये लागू होगा। तो काफ़ी शानदार सैलरी आपको मिलती है। एज लिमिट होती है जनरल के लिए 35 साल। अगर आप वहीं पर रिजर्व कैटेगरी से आते हैं तब आपको नियमानुसार एज में छूट भी मिलती है। और इसके लिए आप अगर स्नातक हैं संबंधित विषयों के साथ, जो Subject combination होता है उसके साथ, और अगर आपने सीटेट की परीक्षा पास की है तब आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो यहाँ पर जो मुख्य विषय हैं उसके बारे में आपको बताता हूँ। जैसे कि अगर आप संस्कृत के लिए आवेदन करना चाहते हैं तब तीनों साल आपके संस्कृत होने चाहिए। एक फ़र्क मैं आपको बताता हूँ यूपी टीजीटी और केवीएस वगैरह में। तो यूपी की जो टीजीटी और पीजीटी की भर्ती होती है इसमें कोई भी अपर एज लिमिट नहीं है, आप 60 साल तक इसमें आवेदन कर सकते हैं। जबकि वहीं पर केवीएस और एनवीएस के बारे में बात करें, नवोदय विद्यालय संगठन के बारे में, तब वहाँ पर आपकी एज लिमिट रहनी चाहिए। डी ट्रिपल एस बी में भी, में भी जो है एज लिमिट होती है। तो यही एकमात्र ऐसी भर्ती है यूपी टीजीटी और यूपी पीजीटी जो कि आपके सपनों को जब तक आप में हौसला है तब तक पूरा करने का दम रखती है। और फॉर टीजीटी हिंदी, हिंदी जो है वो 3 साल आपने पढ़ा हुआ हो। टीजीटी इंग्लिश के लिए भी वही क्राइटेरिया है कि 3 साल आपने पढ़ा हो। टीजीटी सोशल साइंस के लिए आप history, geography, economics and political science में से कोई भी 2 विषय के साथ आपने अपना स्नातक कंप्लीट किया हो। मैथ्स के लिए बैचलर डिग्री में आपके पास 2 विषय होने चाहिए, इनमें से मैथ होना चाहिए, इसके अलावा physics, chemistry, electronics, computer science और स्टेटिस्टिक्स, तो इन विषयों में से कोई एक विषय और होना चाहिए, क्योंकि 2 विषय होते हैं ना, इसीलिए।
और टीजीटी साइंस के लिए आपको जो है जूलॉजी, बॉटनी और केमिस्ट्री में से कोई भी मतलब यहाँ पर कॉम्बिनेशन होना चाहिए। और साथ ही साथ आपका सी टेट क्लियर हुआ होना चाहिए। Proficiency in teaching Hindi and English medium. बाकी की जानकारी आपको पता ही है कि कंप्यूटर का नॉलेज आपसे मांगा जाता है। और देखिए फ्रेंड्स, अगर आपने Study with Gyan Prakash ये जो Telegram Channel है इसको ज्वाइन नहीं किया है, अब तक इसे लगभग पंद्रह हज़ार से ज़्यादा लोग इसे ज्वाइन कर चुके हैं, तो आप भी फटाफट इसे ज्वाइन कर लें। यहाँ पर अभी हाल ही में जो इलाहाबाद हाई कोर्ट की आरओ और एआरओ की जो परीक्षा हुई थी, ये परीक्षा ऑनलाइन हुई थी, तो इसके लिए जो रिजल्ट है डिक्लेयर कर दिए गए हैं और इसकी पीडीएफ आपको यहाँ पर अवेलेबल करवा दी गई है, आरओ के लिए भी और एआरओ के लिए भी। चलते चलते आपको एक बड़ी न्यूज़ मैं आपको देना चाहता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, अगर रीट परीक्षा में, रीट परीक्षा में तो आप जान ही रहे हैं कि सभी स्टेट के जो बच्चे होते हैं वो शामिल हो सकते हैं और आने वाले दिनों में रीट में एक बहुत बड़ी भर्ती आने वाली है। बासठ हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती होगी प्राइमरी और जूनियर में। तो इन बासठ हज़ार पाँच सौ, बासठ हज़ार पदों में पंद्रह हज़ार पाँच सौ पदों पर वर्तमान में कुल ये जो भर्ती प्रक्रिया है वो गतिशील है और इसमें जो है छियालीस हज़ार पाँच सौ पद जुलाई में होने वाली रीट, ठीक है, जुलाई में रीट की परीक्षा होगी लेवल वन और लेवल टू के लिए। उसके बाद थर्ड ग्रेड एग्ज़ाम होगा। एक बेसिक बात मैं आपको बताता हूँ, अभी तक यानी कि राजस्थान में सिर्फ रीट के माध्यम से ही शिक्षक भर्ती होती थी। थर्ड ग्रेड परीक्षा जिसे आप यूपी में सुपर टेट के नाम से बुलाते हैं, बिल्कुल उसी प्रकार की परीक्षा होती है। तो ऐसी कोई परीक्षा आयोजित नहीं होती थी, लेकिन इस बार राजस्थान के मुख्यमंत्री ने इसमें एक बदलाव किया है। बदलाव ये है कि पहले आपको रीट परीक्षा को पास करना है और जब आप रीट को पास कर लेंगे तब आप नेक्स्ट लेवल की, जिसको कहेंगे थर्ड ग्रेड एग्ज़ाम, तो थर्ड ग्रेड एग्ज़ाम भी तब आपको देना होगा। और इन्हीं दोनों परीक्षाओं के जो प्राप्तांक होंगे इनके आधार पर आपकी जो फाइनल मेरिट है ये बनाई जाएगी। फिलहाल अभी जो पंद्रह हज़ार पाँच सौ लोग इस प्राइमरी शिक्षक भर्ती में सेलेक्ट हुए हैं, तो इन लोगों को सिर्फ रीट देना था, ठीक है, सिर्फ रीट देना था, इन लोगों को थर्ड ग्रेड से कोई मतलब नहीं था। लेकिन अब से थर्ड ग्रेड परीक्षा भी होगी। फिलहाल फ्रेंड्स यहाँ पर जो आंकड़े आए हैं ये काफ़ी दिलचस्प हैं। प्रथम स्थान पर रहने वाले दो विद्यार्थियों को 150 में कितने अंक मिले? 148 अंक मिले हैं, ठीक है, कितने अंक मिले? 150 में 148 अंक। टॉप 10 में शामिल 18 अभ्यर्थियों के 150 में 145 से ज़्यादा अंक हैं। 2021 में पात्रता परीक्षा में यानी कि रीट में करीब 4000 विद्यार्थियों के 90 परसेंट से ज़्यादा अंक आए, जबकि 2015 में 8 विद्यार्थी, कहाँ पर 8 विद्यार्थी, कहाँ पर 4000 से ज़्यादा विद्यार्थी हैं। तो 2015 में तो मात्र 8 विद्यार्थियों ने ही नब्बे फ़ीसदी से ज़्यादा के अंक का जो आंकड़ा है उसको छुआ था। उसके पहले 2017 में तो किसी भी विद्यार्थी ने नहीं छुआ था नब्बे फ़ीसदी का आंकड़ा। पचासी फ़ीसदी से ज़्यादा अंक प्राप्त करने वालों ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी है। 2021 में करीब तेरह हज़ार परीक्षार्थियों ने पचासी फ़ीसदी से ज़्यादा अंक हासिल किए हैं, जो कि 2015 में 219 छात्र और 2017 में 27 छात्रों ने पचासी फ़ीसदी अंक हासिल किए थे। तो प्रतियोगिता, यहाँ पर देखिए दो बातें हो सकती हैं। पहली बात ये कि ये भी संभव है कि इस बार का जो क्वेश्चन आया हो, जो क्वेश्चन पेपर बना हो, वो पिछले वर्षों की अपेक्षा थोड़ा सा इजी रहा हो। दूसरी बात ये कि अब जो लड़के आते हैं, जो स्टूडेंट तैयारी करते हैं, वो खूब मेहनत करते हैं फ्रेंड्स। आपने देखा होगा कि मेहनत आजकल लोग खूब दबा के कर रहे हैं और यही वजह होती है कि यहाँ पर मेरिट भी इंक्रीज हो जाती है। फिलहाल अगर आप भी सिलेक्ट होना चाहते हैं तो आपको बिल्कुल भी देर नहीं करना है। आप मान के चलिए कि दुनिया में बहुत कम सीटें बची हुई हैं, दुनिया में नहीं तो भारत में तो मान ही चलिए कि बहुत कम सीटें बची हुई हैं जो कि बहुत ही आपको प्रतिष्ठित पद तक ले जाती हैं। तो इसके लिए आपको संघर्ष तो करना पड़ेगा। तो इसके लिए बस यही कहना चाहूँगा चलते चलते आपसे कि अगर आप, हाँ एक न्यूज़ और आ रही है यहाँ पर, व्हाट्सअप अगर आप चलाते हैं और आपने कोई ग्रुप बनाया हुआ है, तब एक बात ध्यान रखिएगा कि ग्रुप में कोई भी ऐसा मेंबर ना हो जो कि उसमें उल्टे सीधे मैसेज भेजता हो, क्योंकि इसके लिए अभी हाल ही में हाई कोर्ट ने कहा है कि आईटी एक्ट के तहत व्हाट्सएप ग्रुप के एडमिन के खिलाफ दर्ज आपराधिक प्रक्रिया में हस्तक्षेप से इनकार तो कर दिया, लेकिन कोर्ट ने कहा कि याची जो ग्रुप एडमिन है वो भी गलत संदेश के लिए जिम्मेदार है। तो फिलहाल ऐसे लोगों को दूरी रखिए, सिर्फ काम के लोगों को रखिए जिन पर आपको ट्रस्ट हो। अनावश्यक तरीके से ये फालतू के विवाद होते हैं, इसमें उलझना आपके लिए ठीक नहीं है। वैसे भी ग्रुप ग्रुप चलाना है तो ठीक ठाक है, मतलब लोगों के साथ चलाना चाहिए, नहीं तो ग्रुप चलाने में बस समय की बर्बादी ही लगती है मुझे। और देखो यहाँ पर अगर आपके घरों में आसपास कोई बच्चा ऐसा है जो केवी केंद्रीय विद्यालय में उसका एडमिशन करवाना है आपको, तो 28 फरवरी से इसके लिए KV online mission dot K V S dot U dot in पर जाकर आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। और ये जो एडमिशन की प्रक्रिया है ये शुरू हो गई है केंद्रीय विद्यालयों में। तो कक्षा एक के लिए तीन बार इसके लिए लिस्ट जारी होगी और एडमिशन के लिए 21 मार्च तक एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे। नई शिक्षा नीति के अनुसार सत्र 2022-23 में कक्षा एक में एडमिशन के लिए बच्चे की उम्र अब मार्च 2022 को छः साल पूरी होनी चाहिए। पहले ये उम्र सीमा कितनी थी? पाँच साल थी। तो ये बड़ी बड़ा ही अच्छा लगा मुझे कि बच्चों का जो बचपन था वो खो रहा था, तो उम्र सीमा को एक साल बढ़ाया गया, ये बड़ा अच्छा हुआ। थोड़ा सा बच्चे बड़े हो जाएं, समझदार हो जाएं, फिर पढ़ने जाएं। जीवन पर पढ़ाई और संघर्ष तो उन्हें करना ही होता है। और एक बार इस कुरुक्षेत्र में आप आ गए तो फिर पीछे मुड़कर तो देखने का भी आपको वक्त नहीं मिलता है।
तो फ्रेंड्स, आज के इस सेशन में बस इतना ही और शीघ्र मिलेंगे हम आपसे एक नए वीडियो में। और देखिए, और हाँ, आपको एक बात और बता दें कि डेली एमसीक्यूज नाम से एक सीरीज स्टार्ट की गई है और ये जो वीडियो होगा ये डेली आपको शाम को छः बजे अवेलेबल करवाया जाएगा सिक्स पी एम पर। और इसमें आप टॉप की जो एमसीक्यूज हैं जो कि PCS के साथ साथ लोअर PCS और super TET, UP triple S C, PT परीक्षा और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में जो प्रश्न पूछे जाते हैं उन्हीं से संबंधित हम यहाँ पर एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। तो सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, छः बजे ज्वाइन जरूर कीजिएगा। पहला वीडियो अपलोड कर दिया गया है और इसका लिंक इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में आपको दिया गया है, तो जाकर वॉच करिए और बताइए कि ये सीरीज आपको पसंद आई या नहीं। तो फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही। Thank you so much.